Audio Jungle.
जय श्री राम मित्रों। Dictation start. वादी डैश अपीलार्थियों ने प्रतिवादी डैश प्रत्यर्थियों के विरुद्ध इस अनुतोष की ईप्सा करते हुए संविदा के विनिर्दिष्ट अनुपालन के लिए 1999 का हक वाद संख्या 2 फाइल किया था कि प्रतिवादी डैश प्रत्यर्थियों को यह निर्देश दिया जाए कि वे वाद पत्र की अनुसूची ए में उपवर्णित वाद भूमि के संबंध में वादी डैश अपीलार्थियों के हक में आत्यंतिक विक्रय विलेख निष्पादित करे और जिससे विफल रहने पर वादी डैश अपीलार्थी न्यायालय की प्रक्रिया के द्वारा विक्रय विलेख निष्पादित कराने के लिए स्वतंत्र होंगे और इसके अतिरिक्त उन्होंने इस अनुतोष की ईप्सा की कि उन्हें वादभूमि पर कब्जा भी दिलाया जाए। विराम। वादी डैश अपीलार्थियों द्वारा यह अपील 2005 के हक वाद संख्या 2 में उप न्यायाधीश 3, कटियार द्वारा क्रमशः तारीख 8 जून, 2005 और तारीख 12 जून, 2005 को पारित उस निर्णय और डिक्री के विरुद्ध फाइल की गई है, जिसके द्वारा उक्त न्यायालय ने विरोध के आधार पर तथापि खर्चों के बिना उपर्युक्त वाद खारिज किया है। विराम। Para change. रजिस्ट्रीकरण अधिनियम की धारा 15 को 2005 के अधिनियम संख्या 12 द्वारा संशोधित किया गया है और 2005 के अधिनियम संख्या 12 द्वारा एक धारा अर्थात धारा 15 डैश कोष्टक क कोष्टक को अंतःस्थापित किया गया है और उपर्युक्त उपबंध में यह कहा गया है कि संपत्ति अंतरण अधिनियम की धारा 13 क के प्रयोजन के लिए किसी स्थावर संपत्ति को प्रतिफल के लिए अंतरण करने हेतु संविदाओं का उल्लेख करने वाले दस्तावेज रजिस्ट्रीकृत किए जाएंगे यदि वे रजिस्ट्रीकरण और अन्य संबंधित विधियां अधिनियम, 2005 के आरंभ होने पर या उसके पश्चात निष्पादित किए गए हैं और यदि ऐसे दस्तावेजों को ऐसे प्रारंभ पर या उसके पश्चात रजिस्ट्रीकृत नहीं कराया गया है तो उनका उक्त धारा 53 क के प्रयोजनों के लिए कोई प्रभाव नहीं होगा। विराम। उपर्युक्त उपबंध में विनिर्दिष्ट रूप से यह कहा गया है कि किसी स्थावर संपत्ति को प्रतिफल के लिए अंतरण करने हेतु संविदाओं का उल्लेख करने वाले दस्तावेज संपत्ति अधिनियम 1882 की धारा 13 ग के प्रयोजन के लिए रजिस्ट्रीकृत किए जाएंगे। यदि ऐसे दस्तावेज रजिस्ट्रीकरण और अन्य संबंधित विधियां अधिनियम, 2005 के आरंभ पर या उसके पश्चात निष्पादित किए गए हैं। विराम। यह स्पष्ट है कि उपर्युक्त उपबंध संपत्ति अंतरण अधिनियम, 1882 की धारा 53 क को लागू करने के लिए संपत्ति का कब्जा अंतरिती के पास होना चाहिए और इसलिए रजिस्ट्रीकरण अधिनियम, 1908 की धारा 17 कोष्टक क कोष्टक वर्तमान मामले को लागू नहीं होती है। विराम। स्वीकृततः विवादित भूमि का कब्जा वादी डैश अपीलार्थियों को नहीं दिया गया है। विराम। इसके अतिरिक्त वादी डैश अपीलार्थियों के अभिवचनों से यह स्पष्ट है कि वर्तमान मामले में विक्रय करार वर्ष 2005 में निष्पादित किया गया था, जबकि रजिस्ट्रीकरण अधिनियम इसके की धारा 17 में संशोधन वर्ष 2005 में किया गया था। विराम। इसके अतिरिक्त इस धारा में एक स्पष्टीकरण संबद्ध किया गया है जिसमें यह कहा गया है कि ऐसे दस्तावेज के जो स्थावर संपत्ति के विक्रय की संविदा के प्रभाव के लिए तात्पर्यित या प्रवृत्त है, कोमा बारे में यह नहीं समझा जाएगा कि मात्र इस तथ्य के कारण उसका रजिस्ट्रीकरण कभी भी आवश्यक है। स्टॉप। धन्यवाद।
Audio Jungle.